तो गाइज़ यहाँ पर prudence screen reader का अपडेट आपको पता है आया था थोड़े टाइम पहले। तो यहाँ पर उसमें कुछ नए फीचर्स हैं, बहुत बड़े बड़े फीचर्स हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको वही फीचर्स आज बताए हैं, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा नई चीज़ें भी बताई हैं, जो कि कुछ जेस्टर्स में ऐड है, रीडिंग कंट्रोल में ऐड है। अब आप जो है डायरेक्ट रीडिंग कंट्रोल से ही अपना चाहे मीडिया वॉल्यूम, टीटीएस का वॉल्यूम, स्पीड एडजस्ट कर सकते हो। कुछ नए जेस्टर्स आए हैं स्पेशल, एक एक सेकंड में आप अपने बहुत इंपॉर्टेंट काम कर सकते हो, एडिट बॉक्स वगैरह क्लियर करना एक सिंगल जेस्टर पे। और यहाँ पर आपको जो है इसके अंदर time announcement वाला बड़ा फीचर मिलता है, call announcement वाला फीचर मैंने आपको बताया है। यहाँ पर वॉल्यूम का जो नया शॉर्टकट, आप वॉल्यूम शॉर्टकट रख सकते हो, वो सब बताया है। तो भैया कुल मिलाकर थोड़ी सी वीडियो लंबी है, लेकिन जानकारी से भरपूर्ण है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बोर नहीं होने वाले, मजा आएगा। और अगर हाँ इसके बारे में आप सब कुछ जानते हो तो आप जा सकते हो, लेकिन वीडियो में एंड तक जरूर बने रहना, कुछ मैंने नई चीजें भी बताई हैं। तो क्या इंतजार कर रहे हो, इतना कुछ बोल रहा हूँ मैं, इतनी से लाइक नहीं किया आपने वीडियो को, तो जल्दी से लाइक का बटन दबाओ, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, ऐसी वीडियो यहाँ पर आती रहती है। शेयर करना सभी के साथ, बहुत हमको अच्छा लगता है। जल्दी से पाँच हज़ार सब्सक्राइबर कर दो यार भाई, सब्सक्राइब नहीं करते हो आप। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज हमने जो है यहाँ पर prudence screen reader को अपना बाय डिफॉल्ट टीटीएस बना रखा है और इसी का टीटीएस, इसी की साउंड हम लोग यूज करेंगे, पूरा फील आना चाहिए, मस्त मस्त साउंड इफेक्ट है इसमें। तो हम गाइज सिंपल सा आपको पहले शॉर्ट में बता देते हैं। यहाँ पर बहुत बड़े बड़े फीचर्स है जिस, जिसमें कि time announcement शामिल है, वॉल्यूम शॉर्टकट शामिल है और कुछ छोटे मोटे जेस्टर है, कुछ रीडिंग कंट्रोल में है, कुछ वर्बोसिटी में, मतलब हर एक चीज में कुल मिला करना है। तो वीडियो थोड़ी सी अगर लंबी बन जाती है ना <clears throat> तो स्किप मत करना, देखते रहना, ठीक है। और कुछ बग्स वगैरह फिक्स हुए हैं वो सब तो आप जानते ही हो। तो हम ओपन करते हैं सीधे ऐप्स लिस्ट को और चलते हैं प्रूडेंस में।
Apps list.
आय हाय आय हाय हाय, कितनी बढ़िया आवाज है।
Smart voice setting. Split it.
तो ओपन करते हैं prudence screen reader.
Scanner. Prudence screen reader. Prudence screen reader.
अब देखते हैं यहाँ पर वन बाय वन हम।
Prudence accessibility set TTS settings. Verbosity details.
तो सबसे पहले हम वर्बोसिटी डिटेल्स में चलते हैं और इसके अंदर कुछ नए फीचर्स हैं बड़े बड़े, वो बताता हूँ।
Element speak usage hints. Element description. Speak usage hints. Switch off. Speak list and grid info. Switch off.
जो चीज नई नहीं है मैं उसको स्किप कर रहा हूं।
Always speak number of list. Speak element type. Speak window title. Switch off. Capital letters. Speak element ID. Speak emojis. Switch off.
Speak emojis, इसको आप ऑन रखना, ये इमोजी स्किप करेगा।
Speak caller number. Switch off.
ये बहुत बढ़िया चीज है ये स्पीक कॉलर नंबर्स, मतलब call announcement वाला फीचर डायरेक्ट इसी के अंदर आपको मिल चुका है। इसको हम ऑन कर देंगे।
Uh, permission request.
Okay,
Speak usage. Speak listen grid info. Speak usage hints. Switch off.
तो आप इसको परमिशन दे देना और इस ऑप्शन को आप जैसे ही ऑन करोगे किसी की भी कॉल आएगी, call announcement होगी।
Screen on voice. Use speak caller number. Switch in.
यहां पर ऑन है ये।
Speak emojis.
Use ringtone volume to announce the incoming call. Switch off.
इस ऑप्शन को अगर आप ऑन करते हो ना तो होगा क्या, जब भी ये कॉल नेम अनाउंस करेगा तो ये रिंगटोन वॉल्यूम का इस्तेमाल करेगा। मतलब जितना आपका रिंगटोन वॉल्यूम होगा उतनी तेज उस कॉलर नेम की आवाज़ सुनाई आपको देगी। तो इसका आप ऑन कर देना अच्छा है।
On. Screen on voice prompt. Switch in.
ये एक नया फीचर है, स्क्रीन ऑन वॉइस प्रॉम्प्ट, और ये स्क्रीन ऑफ के लिए भी मिलेगा। मतलब जब आप स्क्रीन ऑन करो तो क्या ये बोलना चाहिए, टाइम वगैरह है जो भी बोलता है स्क्रीन ऑन करने पे।
Screen off voice prompt. Switch in.
और स्क्रीन ऑफ जब आप करते हो तो बोलता है लॉक स्क्रीन या स्क्रीन ऑफ, तो ये बोलना चाहिए नहीं, ये आप अपने हिसाब से ऑन ऑफ कर सकते हो। ये भी नया फीचर है।
Voice prompt when screen is unlocked. Switch in.
तो जब स्क्रीन अनलॉक हो जाती है, मतलब डिवाइस आपका पासवर्ड से आप खोल देते हो, तब भी ये बोलता है कुछ, तो ये बोलना चाहिए या नहीं, ये आप अपने हिसाब से ऑन ऑफ कर सकते हो।
Element description or speak usage hint. Speak listen grid. Always.
चलिए वर्बोसिटी से हम बाहर आ गए, वर्बोसिटी में खत्म।
Prudence. About prudence.
और देखते हैं
Accessibility. Verb. Sound and vibration.
Sound and vibration में <clears throat> मैं आपको ऐसी बताना चाहता हूँ अपने मुंह से, क्योंकि ज़्यादा हम अगर वीडियो देखेंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी वीडियो। यहाँ पर कुछ साउंड थीम्स नई आई हैं, तो वो आप सुन लेना सेलेक्ट कर करके, बाकी कुछ नया नहीं है इसमें।
Notification settings.
ये एक नई चीज़ ऐड हुई है नोटिफिकेशन सेटिंग, इसको ही मैं मुंह से बताना चाहूँगा। इसमें सिंपल सा है, जैसे कमेंट्री screen reader में मैंने वीडियो बनाई है, आप वो देख लेना नोटिफिकेशन वाली। तो ये नोटिफिकेशन किस हिसाब से रीड करे, क्या स्क्रीन ऑफ में रीड करे, जो पॉपअप नोटिफिकेशन होती है वो रीड करे क्या, जो टोस्ट नोटिफिकेशन होती है वो रीड करे क्या, जो इस ऐप की नोटिफिकेशन होती है वो रीड करे क्या। तो मतलब कुल मिलाकर आप सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन कौन सी नोटिफिकेशन इसको रीड करना चाहिए, कौन सा नहीं, ठीक है।
Customize gestures.
अब कस्टमाइज जेस्टर में मैं आपको कुछ जेस्टर दिखा देता हूँ जो मेरे को लगे एक दो नए।
Reset gesture settings.
यहाँ से हम कोई भी जेस्टर उठा लेते हैं,
Swipe left then right scroll back.
चलिए उठाते हैं, सबसे एंड में चलते हैं और देखते हैं अपन।
Swipe left then right. Prudence settings. Pause or resume speech. No actions. Cancel. Pause or resume speech feedback. Unchecked.
तो पॉज और रिज्यूम स्पीच फीडबैक यहाँ से आप कर सकते हो।
Pause explore by time. Decrease volume. Unchecked.
तो ये डिक्रीज और इंक्रीज वॉल्यूम अब आप रख सकते हो जेस्टर पर।
Increase. Main menu. Clear edit box. Unchecked.
ये एक बेहतरीन ऑप्शन मुझे लगा है क्लियर एडिट बॉक्स का। मतलब आपको पता है जीशो में भी ये जेस्टर होता है, आप एक जेस्टर अप्लाई करो, एडिट बॉक्स में जो भी लिखा है एक बार में भैया सफा चट क्लियर हो जाएगा। तो यही ये प्रूडेंस में भी आ चुका है, एडिट बॉक्स क्लियर करने के लिए आप जेस्टर रख सकते हो।
Paste. Unchecked.
Paste का तो ये सब तो है ही पहले से।
Cut. Copy. Select all. Un- move cursor. Move. Start or end. Move navigate. Move. Next. Previous. Next. Win. Previous. Next I. Previous. Long press. Unchecked.
अभी एक और नया मैं दिखाना चाहता हूँ आपको वो वाला।
Click.
Play or pause. All apps. Quick setting. Notify. Overview. Back. Home. Scroll back. Scroll. Screens. Focus on left. Focus. Read from next. Read from. Append. Unchecked.
अब यहाँ पर ये आपको समझना है, यहाँ पर दो तरह के अपेंड है, एक नॉर्मल अपेंड है
Copy. Unchecked.
और एक नॉर्मल कॉपी है। अब दो, दूसरा कॉपी होता है कॉपी लास्ट स्पोकन फ्रेज, और इसी का दूसरा आया है append last spoken phrase. Spoken phrase क्या होता है? जो ये टीटीएस अभी अभी बोला उसको यदि आप कॉपी करते हो तो आपका स्पोकन फ्रेज होगा। यदि कुछ एडिट बॉक्स में लिखा है उसे आप कॉपी करते हो तो वो कॉपी माना जाता है। तो यहाँ पर अब ये अपेंड वाला ऑप्शन इसके लिए भी आ गया है,
Append last spoken phrase. Unchecked.
ठीक है। कॉपी लास्ट स्पोकन फ्रेज तो था ही, मतलब जो ये बोला आप उसको कॉपी करेंगे और अपेंड लास्ट स्पोकन फ्रेज अगर आप करते हो तो उसी को आप अपेंड कर सकते हो। मतलब ये बिल्कुल सेम चीज है, बस इसमें अंतर इतना है कि जो नॉर्मल कॉपी या नॉर्मल अपेंड होता है वो किसी एडिट बॉक्स वगैरह के लिए होता है, और ये आपका जो ये टीटीएस बोलता है, जो screen reader बोल रहा है, उसके लिए होता है। तो ये नया ऑप्शन मेरे को बेहतरीन लगा इसमें, इसको आप देख सकते हो। बैक करेंगे,
Reset gesture setting. Swipe. Prudence screen reader.
चलिए जेस्टर हमने देख ली।
Verbose. Sound. Custom. Customize menus.
कस्टमाइज मेन्यूज में मैं दिखाना चाहता हूँ आपको रीडिंग कंट्रोल में कुछ नया,
Customize reading. Customize reading controls.
ठीक है। अब यहाँ पर मैं दिखाता हूँ जो कुछ मेरे को नया लगा।
Links. Land. Windows. Scroll. TTS rate. Unchecked.
TTS rate आप इसको जरूर रखना, जिससे कि आप डायरेक्ट आप टीटीएस की स्पीड यहीं से एडजस्ट कर पाओगे, स्वाइप डाउन देना पे अप एंड डाउन से।
TTS volume. Unchecked.
ये भी एक नई चीज है, टीटीएस वॉल्यूम आप एडजस्ट कर सकते हो, मतलब एक तरह से एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम वाला जो talk back में फीचर है उस तरह से काम करता है, तो आप इसको भी रीडिंग कंट्रोल में रख सकते हो।
Media volume. Unchecked.
ये मीडिया वॉल्यूम का भी आ गया ऑप्शन कि आप मीडिया वॉल्यूम भी डायरेक्ट यहीं से एडजस्ट कर सकते हो, आपको volume button की जरूरत ही नहीं है।
Cancel. Button.
कैंसिल कर देता हूँ फिलहाल मैं, ठीक है। ये कुछ नया था, बाकी मेन्यू वगैरह में आप देख सकते हो। मैं इतना बता रहा हूँ डिटेल में, इससे ज़्यादा डिटेल में अगर मैं बताऊंगा तो वीडियो हो जाएगी बहुत लंबी, तो आप ज़रूर एक्सप्लोर करना।
Prudence. Prudence. Sound and custom. Customize menus. Volume shortcut key settings.
अब आए हम बड़े बड़े फीचरों पे। वॉल्यूम शॉर्टकट की सेटिंग, गाइज ये बहुत बेहतरीन फीचर है, इसको मैं आपको डिटेल में समझाना चाहता हूँ।
Use volume shortcut keys. Switch off.
ये ऑफ है, सबसे पहले आपको ऑन करना है, ठीक है।
On.
इस फीचर का सिंपल सा मतलब इतना है, आपके volume button को आप एक बार दबाओ क्या आना चाहिए, दो बार दबाओ क्या होना चाहिए, दबा के रखो क्या होना चाहिए, नीचे वाले को दबाओ क्या होना चाहिए, दबा के रखो क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर आप volume बटन्स पर शॉर्टकट रख सकते हो, ठीक है। अब मैं डिटेल में दिखाता हूं।
Use volume keys to move the cursor in the edit box. Switch off.
तो सबसे पहला इसमें ये वाला ऑप्शन है कि जब आप एडिट बॉक्स में रहोगे तो आप वॉल्यूम अप या डाउन से ही कर्सर को आगे पीछे कर सको, तो इसको आप ऑन कर देना। तो आजकल के talk back में नया फीचर नहीं आ रहा, लेकिन इसमें मिलता है आपको बेहतरीन।
On.
मैं साथ साथ बताता भी जा रहा हूँ।
Short press of the volume up Key, increase volume.
अब मेरा एक सजेशन है short press up the volume up key और short press to the volume down key. इन दो ऑप्शन को आप मत छेड़ना, इसमें इंक्रीज और डिक्रीज वॉल्यूम रखा रहता है। अगर आप इनको छेड़ दोगे तो फिर आप volume button से वॉल्यूम जो है कम ज़्यादा नहीं कर सकते, इसको इग्नोर करेंगे।
Short press of the volume down key, decrease volume.
Okay, इसके बाद वाले आप छेड़ सकते हो दोस्तों।
Long press of the volume up key, pause explore by touch.
तो जब आप अपने वॉल्यूम अप बटन को लॉन्ग प्रेस करके रखो तो क्या होना चाहिए, यहाँ पर आप क्लिक करो तो आपके सामने वो सारे ऑप्शन आएँगे जो आप एक जेस्चर पर रख सकते हो, जो आप एक मेन्यू पर रख सकते हो, जो आप एक रीडिंग कंट्रोल पर रख सकते हो। तो इसमें जाके मैं टाइम वेस्ट नहीं कराना चाहता, लेकिन मैं आपको बता चुका हूँ कि क्या यहाँ पर आपको दिखेगा। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन आप रख सकते हो। हाँ, लेकिन मेरा यहीं पे फीडबैक है कि कोई एप्लीकेशन भी हम रख सकें, ऐसा भी ऑप्शन हो, कोई शॉर्टकट मोबाइल का शॉर्टकट, वाईफाई, ब्लूटूथ वगैरह भी हम रख सकें। मेरा ये सजेशन है, अपडेट में, नेक्स्ट अपडेट में जरूर ये सजेशन दिया जाएगा ताकि ये भी ऐड हो चीजें। आगे करेंगे
Long press of the volume down key, pause or resume speech feedback.
तो अब वो था वॉल्यूम अप की को आप लॉन्ग प्रेस करके रखो तो क्या हो, अब वॉल्यूम डाउन की को अगर आप लॉन्ग प्रेस करके रखो तो क्या हो, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो।
Double press of the volume up key, no actions.
आप यहाँ पर डबल प्रेस करो वॉल्यूम अप की को तो क्या होना चाहिए, तो ये भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। कुछ नहीं है, सिंपल सा क्लिक करके जो एक्शन रखना है रखो और वो आपका सीधा चलना शुरू हो जाएगा।
Double press of the volume down key, no actions.
तो जब आप वॉल्यूम डाउन की को दो बार प्रेस करो तो क्या हो, वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो।
Triple press of the volume up key, copy.
Triple press भी है। वैसे अगर आप जितने ज़्यादा यहाँ पर रखते जाओगे शॉर्टकट, उतना आपका volume button स्लो होता जाएगा। ये भी मैं आपको साथ साथ बता रहा हूँ। अगर आपने डबल ट्रिपल भी रख दिया, क्योंकि कई लोगों की भैया आदत है फोन के बटन ऐसे ऐसे दबाते इतनी जोर से, तुड़ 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 volume button को, अरे रुकते ही नहीं है। तो उनके लिए तो क्या है, वॉल्यूम बढ़ेगा नहीं, कॉपी अलग हो जाएगा, ट्रिपल चार बार पता नहीं कितनी बार volume button वो चक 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 करते हैं दोस्तों। तो ये आदत होती है दोस्तों कुछ लोगों की। तो यहाँ पर अगर आपकी आज की आदत है तो आप इस ऑप्शन को इग्नोर कर दीजिए दोस्तों। ठीक है, हम आगे चलते हैं।
Triple press of the volume down key, paste.
तो ये वॉल्यूम डाउन के लिए की है triple press,
Press volume up then volume down keys, no actions.
ये यूनिक है बड़ा। पहले वॉल्यूम अप दबाओ फिर वॉल्यूम डाउन, मतलब सब करा लो volume button से आप। ये बढ़िया ऑप्शन है दोस्तों, किसी में इतने सारे ऑप्शन नहीं मिलते आपको। ये यूनिक कंसेप्ट है। पहले पहले अप वाला दबाओ फिर डाउन दबाओ तो क्या होना चाहिए।
Press volume down then volume up keys.
फिर ऐसा ही एक और है कि पहले वॉल्यूम डाउन दबाओ फिर अप दबाओ क्या होना चाहिए, तो आप सिलेक्ट कर सकते हो।
Use volume keys to move the cursor in the edit box, switch in.
बस खत्म हो गए ऑप्शन। ठीक है, अब हम यहाँ से बैक करते हैं। तो ये बहुत बढ़िया बढ़िया शॉर्टकट है, आप इनमें से यूज कर सकते हो। वीडियो लंबी हो रहा है, माफी चाहूंगा, बने रहना, मजा आएगा।
Prudence screen, prudence screen, time setting, volume, time settings.
Again very बड़ा ऑप्शन टाइम सेटिंग्स, इस पे मैं क्लिक करके आपको दिखाना चाहता हूँ। टाइम अनाउंसर का फीचर भी इसके अंदर आ चुका है गाइस, मतलब कॉल अनाउंसर है, volume button है, time announcement, बड़े बड़े फीचर है। तो क्लिक करके दिखाता हूँ मैं।
Enable time announcement, switch off.
सबसे पहला बेसिक ऑप्शन, इसको इनेबल करना है क्या? हाँ जी करना है जी, हो गया जी, चक चक से इनेबल हो गया ये।
On. Time sound alert, switch in.
तो यहाँ पर टाइम साउंड अलर्ट आनी चाहिए। जब ये time announcement करे तो क्या आपको ऐसी साउंड आनी चाहिए? अब कैसी साउंड वो मैं मुंह से नहीं निकाल सकता, तो आप ऑन रख सकते हो इसको।
Time vibration alert, switch in.
तो वाइब्रेशन अगर आप चाहते हो तो ऑन, नहीं तो Off.
Off. Time announcement interval.
Interval आप सिलेक्ट कर सकते हो कि पंद्रह मिनट बाद अनाउंस करे, आधे घंटे बाद अनाउंस करे, दिखाता हूँ मैं।
Time 30, unchecked.
चलिए Thirty कर देते हैं। तो अब ये तीस मिनट बाद टाइम अनाउंस करेगा।
Enable time time announcement interval, time announcement period.
अब time announcement पीरियड भी आप सेलेक्ट कर सकते हो कि कब कब ये अनाउंस करना चाहिए। देखिए
7, unchecked.
ठीक है, किस पीरियड में अनाउंस करना चाहिए।
6, 5, 9, 10, 11, 13, 6, un, 7, un, 7, checked.
चलिए हम seven कर दिया हमने, ठीक है। तो अब ये सात पीरियड के बाद यहाँ पर आपका अनाउंस करेगा। मतलब एक तरह से सिंपल है, कुछ ज्यादा आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना। इंटरवल का मतलब है कि कितनी कितनी देर बाद वो अगेन एंड अगेन अनाउंस करे, और ये कब तक अनाउंस करे, कितने समय तक अनाउंस करे, वो यहाँ पर आप इससे सिलेक्ट कर सकते हो इस वाले ऑप्शन से।
8, checked.
ठीक है, हम बैक कर देते हैं और ऑप्शन देखेंगे।
Time announcement period. Enable time announcement, switch in.
तो बस सिंपल सही है, आपको यही तीन ऑप्शन मिलते हैं, आप इनेबल करो और यूज करना शुरू करो। बैक करते हैं।
Cut, cut, volume short, time set, advanced settings.
अब यहाँ पर हम एंड मौके पर आ चुके हैं। एडवांस सेटिंग में कुछ ऑप्शन आए हैं नए, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ।
Answering and ending calls, switch in.
तो ये तो पता ही है आपको,
Use accessibility volume, switch in.
ये एक नया ऑप्शन आया है यूज एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम। यहाँ पर क्या है, अगर आप इसको ऑफ कर दोगे तो आपका जो screen reader या TTS बोल रहा है वो आपका मीडिया वॉल्यूम में बोलेगा, ठीक है, एक्सेसिबिलिटी वॉल्यूम में नहीं बोलेगा। तो आप चाहो तो इसको ऑन रख सकते हो, वैसे ऑन ही रखना है इसको।
Use the proximity sensor to stop speech.
ये हम सभी जानते हैं,
On. Single tap to activate, switch off.
ये भी पता है हमको।
Remember position of the focused item, switch off.
ये एक नया फीचर आया है, remember position of the current, uh, previously focused item. मतलब यहाँ पर अगर आप इसको ऑन करोगे तो आप अभी नोटिस कर रहे हो वीडियो में कब से मैं बैक कर रहा हूँ तो मेरे को पहले उंगली रखनी पड़ रही है, फिर मैं उस ऑप्शन पे पहुंच रहा हूँ।
On.
लेकिन इससे क्या होगा, जैसे मैं बैक करूंगा तो मेरा फोकस अपने आप उसी ऑप्शन पे चला जाएगा जो मैं लास्ट आया था, यानी कि एडवांस सेटिंग पे।
Lift finger to activate the system navigation buttons, back, home, recent apps, switch off.
ये भी बड़ा अच्छा फीचर है। आप होम बैक ओवरव्यू के लिए क्या करते हो, बैक के लिए डबल टैप करते हो, ये सब करते हो। तो इससे क्या होगा, जैसे आप इसको ऑन कर दोगे तो यहाँ पर आप सिंगल प्रेस कर सकते हो और अपने आप बैक हो जाएगा आपको, मतलब डबल प्रेस नहीं करना। तो ये पुराने जमाने की थोड़ी याद दिलाएगा आपको।
On. Answering and ending calls, switch in.
ठीक है, खत्म। मैं अब यही दोनों ऑप्शन प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ। बैक करूंगा मैं, देखिए एक बार मैंने बैक किया और यहाँ पर मेरा ये बैक हो गया।
Back. Home, button. Customize menu.
अब ये वाला फोकस वाला दिखा देता हूँ, बैक करेंगे।
Home.
तो Focus वाला अभी अच्छे से काम नहीं कर रहा, इसकी हम वेट करते कब सही हो जाएगा।
Prudence screen reader. About Prudence.
बस खत्म हो गए दोस्तों ऑप्शन।
Advanced settings.
तो यहाँ पर मैंने आपको ना बहुत ही अच्छे से कोशिश की है कि थोड़ा आपको Detail में भी समझाया जाए, थोड़ा टाइम भी कम लगे और अच्छे से भी समझाया जाए।
Apps list. Prudence screen reader.
उम्मीद है आपको सब कुछ फ्लो फ्लो में मजे समझ में आ गया होगा। तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना भैया, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग व्हाट्सएप से जुड़ सकते हो, फीमेल्स के लिए भी ग्रुप्स बनाए गए हैं तो वो भी अगर जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। हमारी वेबसाइट पर जरूर विजिट करें, टेलीग्राम चैनल को फॉलो करो, व्हाट्सएप चैनल को फॉलो करो, सब कर लो भैया। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
Device.